Hello students, welcome to the YouTube channel Be Prepare for UGC NET. Don't forget to subscribe the channel and press the bell icon for latest videos update.
आज के टाइम में कई ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो बड़ी बड़ी अकेडमीज़ के अंदर जो कोचिंग है उसे अफोर्ड नहीं कर पाते, या आप किसी छोटी सिटी से आए हैं और कई किसी बड़ी सिटी के अंदर किसी अच्छी अकेडमी के अंदर आप कोचिंग करना चाहते हैं तो आपके वहाँ पर जो उसकी जो अकेडमी की फ़ीस है वो भी देनी पड़ती है और साथ ही साथ वहाँ पर रहने खाने का भी खर्चा हो जाता है। तो इसकी वजह से कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो इन सब खर्चों को अफोर्ड नहीं कर पाते। और आजकल जो कोरोना का सेशन चल रहा है उसकी वजह से भी बहुत रिस्की है आपके लिए किसी भी टाइप की कोचिंग लेना किसी एकेडमी में जाकर, क्योंकि वहाँ पर लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं, उनके बीच में बैठना काफ़ी रिस्की हो सकता है। और देखा जाए तो कई ऐसी जगह हैं जहाँ पर अभी तक अकेडमीज ओपन भी नहीं हो पाई हैं इस कोरोना सेशन की वजह से। तो आज के टाइम पर इस टॉपिक पर बात करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। नमस्कार, मेरा नाम है shefalibajaj. आज की जो ये वीडियो लेकर आई हूँ मैं आपके लिए, ये उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है जो किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो किसी कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम है या कोई जॉब रिलेटेड एग्ज़ाम है, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा which online method is best. जब आप किसी भी तरह की एजुकेशन ले रहे हैं तो ऑनलाइन टीचिंग आज के टाइम पर Online Coaching काफ़ी एक इम्पोर्टेंट प्लेस प्ले कर रही है आपकी इस एजुकेशन सेक्टर के अंदर। तो इस टाइम पर ऑनलाइन एजुकेशन के लिए आपका कौन सा मेथड बेस्ट होगा, कौन सा अल्टरनेटिव बेस्ट होगा, उसके ऊपर आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। जब भी हम Online Coaching की बात करते हैं तो काफ़ी अलग-अलग तरीके हैं आपके, काफ़ी अलग-अलग वेज हैं जिसके थ्रू आप कोचिंग ले सकते हो। आप यूट्यूब के थ्रू आपको क्लासेस मिल जाती हैं, एक ऐप आ रही है Unacademy के नाम से, एक आती है आपकी Gradeup नाम से, एजू अंकल एक ऐप है जो आपको नोट्स प्रोवाइड करती है ऑनलाइन। वेरियस अकेडमीज़ हैं, कई अकेडमीज़ हैं जो पहले ऑफलाइन क्लासेस देते थे, लेकिन अब अब के टाइम में उन्होंने ऑनलाइन अपना जो है पूरा वर्क जो है ऑनलाइन करना शुरू कर दिया है। तो आपके पास कौन सा अल्टरनेटिव बेस्ट है, टोटली हम इसी के ऊपर आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। उसके अलावा कुछ अपडेट मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो कि Unacademy की तरफ से है। देखिए, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं Unacademy की तरफ से आपको अपडेट दे रही हूँ तो मैं आपको Unacademy ही सजेस्ट करने वाली हूँ, तो आप बिल्कुल गलत हो। देखो, Unacademy या कोई भी आपका कोर्स, कोई भी आपके लिए बेस्ट अल्टरनेटिव है, उसी के ऊपर भी टोटली जो है मैं आपके आपको ऑनेस्ट रिव्यू देने वाली हूँ। ओके, तो Unacademy की तरफ से आपके लिए अपकमिंग जो है बैचेस आ रहे हैं NTA UGC-NET के। देखो, यहाँ पर 22 दिसंबर से लेकर आप देख पा रहे हो 29 दिसंबर तक अलग-अलग बैचेस जो है वो शुरू हो रहे हैं। तो जैसे आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, जिस भी एग्जाम से रिलेटेड आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, उसके अकॉर्डिंग आप बैच के अकॉर्डिंग आप एनरोल कर सकते हो। और यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट ये भी आ रही है कि उनकी जो फीस है अभी हाल ही में जो अभी फीस है वो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से इंक्रीज होने वाली है, 25 दिसंबर से वो इंक्रीज होने वाली है। तो जल-, जल्दी से एनरोल कर लो। उसके लिए एनरोलमेंट के लिए आपके पास देखिए, देखिए यहाँ पर आप एक कोड यूज, कोड आपको दिखाया जा रहा है S H A F A L I Shefali N T A, Shefali N T A ten percent discount के लिए आप ये कोड यूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या है आप कम प्राइस के ऊपर अभी जो है इन batch courses के लिए एनरोल कर पाओ। ठीक है, तो अब हम टोटली बात करते हैं अपने वीडियो के टॉपिक पर। ओके, तो सबसे पहली बात कि आपको क्या कोई नोट्स लेकर किसी भी तरह से आप कोई भी नोट्स परचेज कर लेते हो, क्या उनके थ्रू आप पढ़ पाओगे या वो कितने बेनिफिशियल हो सकते हैं आपके लिए। नोट्स की जब हम बात करते हैं तो स्टूडेंट्स क्या है कि मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। मैंने जब अपने टाइम पर अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की थी तो उस टाइम पर मैंने कहीं से सबसे पहला स्टेप यही लिया था कि मैंने कहीं से ये नोट्स परचेज किए थे। वो नोट्स की कॉस्ट मुझे आज तक याद है एट थाउजेंड रुपीज़ थी। क्यों वो याद है? Because वो एक तरह से मेरे साथ धोखा हुआ था। क्यों? क्योंकि मैंने एट थाउजेंड रुपीज़ पे किए, उसके अंदर काफ़ी कुछ दिया गया था कि आपको एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट मिलेंगे, आपको यूनिट टेस्ट मिलेंगे, आपको अलग-अलग यूनिट्स वाइज एक अच्छा कंटेंट मिलेगा। बट जब वो मेरे पास मैटर आया तो उसके अंदर कंटेंट की अगर बात की जाए तो वो टेन परसेंट भी नहीं था आपके एग्ज़ाम से रिलेट, बिल्कुल भी टेन परसेंट भी नहीं था। बहुत ही शॉर्ट, बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट में आपका एक जो पेज, जो टॉपिक टेन टू फिफ्टीन पेजेस के अंदर होना चाहिए था उसे एक ही पेज में कंप्लीट कर रखा था। तो एक तरह से वो तो हमारे साथ धोखा हुआ ही हुआ क्योंकि कंटेंट नहीं वहां पर आपको मिला जो आप सोच रहे हो। उसके अलावा उन्होंने क्या किया था, जो मॉक टेस्ट वो प्रोवाइड करवा रहे हैं उसके अंदर वो मॉक टेस्ट के जो क्वेश्चंस हैं वो ऐसे क्वेश्चंस थे जो आज के टाइम में बिल्कुल भी एग्जाम में पूछे नहीं जाते उस लेवल के। उन्होंने क्या किया था, जो I think ten years पहले के जो भी आपके एग्जाम के क्वेश्चंस आए थे उसे ही रिपीटेड हर मॉक टेस्ट में कर रखा था, जिसकी आज के टाइम में कोई भी वैल्यू नहीं है, ये आप भी जानते हैं। क्योंकि जब NTA UGC-NET की अगर हम बात करें, क्योंकि मैंने वहाँ पर जो नोट्स लिए थे वो इसी से रिलेटेड लिए थे, तो आज के टाइम में इसका लेवल जो है वो इंक्रीज होता जा रहा है। आप किसी भी सब्जेक्ट के, किसी भी syllabus के, किसी भी एग्जाम की बात कर लो तो उसका लेवल पहले के मुकाबले काफ़ी डिफिकल्ट होता जा रहा है। तो आप अगर दस से पंद्रह साल पुराने पेपर्स को उठाकर दोबारा मॉक टेस्ट में दे रहे हो तो उसे आप अगर करके भी कुछ भी हासिल नहीं होगा, ठीक है। ऐसे ऐसे अगर आप टेस्ट अटेम्प्ट भी करते हो तो आपको उसका कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो notes is not a best method. Notes के अलावा देखो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी, अगर आप नोट्स के, अगर आपको सिर्फ सेल्फ स्टडी करनी है, ठीक है, सेल्फ, कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं, कई ऐसे ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हैं जिनको किसी भी तरह की कोचिंग की ज़रूरत नहीं है, तो वो सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। अब सेल्फ स्टडी करनी है तो अगर आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है तो बेस्ट वे ये आपके लिए यही होगा कि आप जिन, जिस एग्जाम से रिलेटेड सब जो है स्टडीज़ करना चाहते हैं, उसकी बेसिक बहुत जो कंप्लीट डिटेल बुक्स हैं उन बुक्स को आप परचेज कीजिए, बिल्कुल भी स्टैंडर्ड बुक्स के साथ मत जाइए। कंप्लीट जो है बुक जो आती है आपकी, that means अगर मैं नेट की बात कर रही हूँ, नेट के अंदर अगर हम commerce की बात कर रहे हैं तो commerce में डिफरेंट टेन यूनिट्स होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप एक ही बुक ले रहे हैं जिसके अंदर टेन यूनिट्स इन शॉर्ट दे रखी हैं, नो, वो आपके लिए बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं होगा। उस टाइम पर आपको क्या करना है, हर एक यूनिट के लिए एक डिफरेंट बुक्स आती हैं, उन डिफरेंट बुक्स को आप परचेज कीजिए, या आपने यूजी पीजी के अंदर जो बुक्स यूज़ की थी अपनी, उन्हीं बुक्स को आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं अपने एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो नोट्स के लिए मेरे अकॉर्डिंग किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं किया जा सकता ऑनलाइन मेथड के थ्रू अगर हम बात करें। उसके अलावा जो हमारी यहाँ पर आ जाती हैं education sites, education sites Unacademy आ गई, Gradeup आ गया, upgrad आ गया, एजुकेशन एजू अंकल आ गया, बहुत सी ऐसी साइट्स हैं जिसके थ्रू आप जो है वो कोचिंग ले सकते हैं, या वेरियस आपकी अकेडमीज़ हैं। देखो अकेडमीज़ की अगर मैं बात करती हूँ, अकेडमीज़ के अंदर कैसे है कि आपको daily day to day lectures दिए जाते हैं। अब उन्हीं लेक्चर्स को वो ऑनलाइन सेटअप पे लेकर आए हैं। चाहे कितनी भी बड़ी एकेडमी थी जो पहले से सिर्फ ऑफलाइन पढ़ा रही थी, उसने अपना सेटअप जो है पूरा का पूरा ऑनलाइन कर दिया है। अब मेन दिक्कत क्या है, क्योंकि उन्होंने अभी हाल ही में ये अपग्रेडेशन किया है, उसकी वजह से वो उसके अंदर इतने एक्सपर्ट नहीं हैं जो कि एक पुराना कोई भी एजुकेशनल साइट हो सकती है उसके ऊपर, ठीक है। तो आप चाहे वो कितना भी अच्छा आपको पढ़ा रहे हैं, लेकिन जब उस वो अपने सारे सेटअप को ऑनलाइन लेकर गए हैं तो अभी भी उनके काफ़ी एरर्स देखने को मिलते हैं। ये हाल ही में मेरे एक स्टूडेंट के साथ हुआ है, उन्होंने जो है वो किसी अकेडमी से रिलेटेड, बहुत बढ़िया अकेडमी, बहुत बढ़िया अकेडमी, उनसे रिलेटेड जो है वो लिया अपडेट, अपना कोर्स लिया, ठीक है। कोर्स लेने के बाद क्या है दिक्कत, जब भी वो क्लास लेते हैं कभी भी अचानक कोई भी जो है वो नेटवर्क एरर की वजह से या किसी प्रॉब्लम की वजह से उनका जो है वो लेक्चर जो पूरी तरह से कभी आवाज़ नहीं आ रही, कभी वीडियो नहीं आ रही, तो ये चीज़ें, ये प्रॉब्लम्स आती हैं। क्यों आती हैं? ऐसा नहीं है कि उनके पढ़ाने में कोई कमी है, लेकिन क्योंकि उन्होंने अभी इसके इसके अंदर अपग्रेड किया है ऑनलाइन सिस्टम के अंदर, तो ऑफ कोर्स आपको पता है स्टार्टिंग के अंदर काफ़ी कुछ जो है वो एरर्स फेस करनी पड़ती हैं, धीरे धीरे वो भी समझेंगे और वो भी अपने आप को अपग्रेड कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंग बेस्ट जो है वो लेकर आएंगे। उसके अलावा हम अगर ऐप्स की बात करें जो काफ़ी टाइम से यहाँ पर हमें कोच जो है वो क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं, Unacademy की मैंने बात की, Unacademy का मैंने कोर्स भी आपके साथ शेयर किया। Unacademy की अगर हम बात करें तो हाँ, तो उसके अंदर काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं, काफ़ी ऐसे कोर्सेज हैं, जो काफ़ी ऐसे टीचर्स हैं, बहुत top educators हैं आपके जो वहाँ पर आपको पढ़ा रहे हैं।
जो फीस है इसके इसके अंदर वो बहुत ही कम है अकॉर्डिंग टू द अकेडमीज। अगर आप अकेडमी में जाकर पढ़ते हो तो उसके अकॉर्डिंग फीस जो है वो बहुत कम है। top educators आपको पढ़ा रही हैं। टीचिंग स्टाइल की अगर बात करें तो ये बहुत यूनिक है, क्योंकि वहाँ पर उनका डैशबोर्ड जो है जिसके थ्रू आप पढ़ते हो, एक आपको यहाँ पर पूरी एक स्क्रीन स्लाइड स्क्रीन दी जाती है, उनकी स्क्रीन जो है वो आपके साथ शेयर हो रही है, टीचर की इमेज जो है वो प्रॉपरली शो हो रही है। उसके अलावा आपको कमेंट्स के लिए आपको सारे स्टूडेंट्स के आप कमेंट पढ़ सकते हो, क्वेश्चंस आपके जो है वो साथ के साथ आपके साथ पुट किए जा रहे हैं, पोल जो है वो आपके लिए जा रहे हैं। तो एक काफ़ी अच्छा डैशबोर्ड जिसके थ्रू एक वेल, एक हम कहते हैं ना वेल सेटअप क्लास जो है वो आपको लगती है। ऑनलाइन भी क्लियर लेक्चर्स होते हैं, कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं होती है। उसके अलावा हम बात करें कंप्लीट कोर्सेज, कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं वहाँ पर Strategy, Tips और ट्रिक्स, आ, उसके अलावा आपसे related practice course, time management technique, सब कुछ आपके साथ उस कोर्स के अंदर दिया जाता है। देखो अब आप यहाँ पर अगर आ, किसी भी अकेडमी के अंदर पहले से पढ़ते थे, अब उसे या आपने जो है किसी ऑफलाइन अकेडमी के बारे में सुना है कि वो दी बेस्ट है, अब उसका अगर आप ऑनलाइन कोर्स भी ले रहे हैं, वो इसके अंदर सिर्फ आपको क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, सिर्फ आपको लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे। उसके अलावा आपके साथ Strategy शेयर नहीं करेंगे कि आप किस तरीके से जो है अपने मार्क्स को किस तरीके से बढ़ा सकते हो, क्या Tips और Tricks नहीं देंगे आपको, ठीक है। ये चीज़ें भी आपको Unacademy प्रोवाइड कर देती है। वीकली क्विजेज आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, फ्री लेक्चर्स भी आपको मिलते हैं वहां पर, एज वेल एज आप पेड लेक्चर्स भी ले सकते हो। देखो ज़रूरी नहीं है कि आप वहां पर पेड लेक्चर्स ही लो, फ्री लेक्चर्स भी आप ले सकते हो, लेकिन आपको किसी भी तरह के फ्री प्लान को अनलॉक करने के लिए एक कोड यहाँ पर यूज़ करना होगा। कोड आपको स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर दिख रहा होगा, इस कोड को आपको लगाना होगा, उसी के उसी के थ्रू ही आप फ्री ऑफ कॉस्ट जो है उन लेक्चर्स को अनलॉक कर सकते हो। उसके अलावा देखा जाए तो मैंने आपको बोला कि इसकी कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम है अगर आप किसी और ऐप से या किसी और अकेडमी के साथ इसे जो है कंपेयर करते हो। मोबाइल फ़ोन के थ्रू ही आप क्लासेस लगा सकते हो, किसी लैपटॉप, फ़ोन, लैपटॉप या आपको पीसी की ज़रूरत नहीं है इसके लिए। और मेन मुद्दा आता है नोट्स का। अब नोट्स की जब हम बात करते हैं तो कई ऐसी आपकी अकेडमीज़ हैं जो आपको नोट्स जो हैं वो यहाँ पर ऑनलाइन तो प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पर Unacademy की अगर हम बात कर रहे हैं तो यस, पीडीएफ की फॉर्म में जैसे ही क्लास जो है वो आपको प्रोवाइड की जाती है, उसके साथ ही आपके पास पीडीएफ की फॉर्म में नोट्स भी पहुंच जाते हैं। तो आपको नोट्स भी अलग से कुछ परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बेस्ट मेथड हम कह सकते हैं Unacademy का, Unacademy के थ्रू आप पढ़ सकते हो अगर आपको सही लगता है। इसके अलावा देखो मैंने सेल्फ स्टडी की बात की, अगर आप सेल्फ स्टडी में दी बेस्ट हो तो उससे बेस्ट मेथड तो कोई हो नहीं सकता। अगर आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो तो बेस्ट है कि आप सेल्फ स्टडी के थ्रू अलग अलग जगह से खुद से जो है वो बुक्स कलेक्ट करो, नोट्स कलेक्ट करो और जब प्रिपेयर जब प्रिपरेशन करो तो एक बार ध्यान रखना, साथ साथ नोट्स जरूर प्रिपेयर करना अपने शॉर्ट नोट्स जो आपके रिवीजन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और मॉक टेस्ट भी लगाते रहना चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ओके, तो ये थी मेरी इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगी कि Unacademy के ऊपर आप किस तरीके से यहाँ पर एनरोल कर सकते हो और किस तरीके से आप वहाँ पर कोड अप्लाई करके 10% डिस्काउंट भी ले सकते हो। आइए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
तो अब आ गए हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, तो हम देख लेते हैं कि Unacademy से अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप इसे किस तरीके से ले सकते हो। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में यहाँ पर Unacademy की ऐप डाउनलोड करनी होगी। Unacademy मैंने सर्च किया यहाँ पर, तो Unacademy की ऐप आपके पास आ गई है, उसे इंस्टॉल कर लेंगे। इसका लिंक जो है वो ऐप का वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगी, आप वहां से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो ये आपकी Unacademy की ऐप जो है वो इंस्टॉल हो रही है। तो ओके, तो ये इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर बहुत ही इजी इंटरफेस है आपके लिए। यहाँ पर आपके पास आपको अपना फोन नंबर या सब कुछ जो भी डिटेल जो है वो फोन नंबर आपसे मांगा जा रहा है, तो फोन नंबर आपको देना होगा और डायरेक्टली आपका डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो गया है, आप देख पा रहे हो। इसके अंदर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, तो देखिए आपको किस तरीके से ये सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना गोल सेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए NTA UGC-NET लिखा गया है वैसे एक्चुअली, लेकिन अगर आपका यहाँ पर गोल नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको गोल सेट करना है। इधर से आपको मैनेज गोल्स के ऊपर क्लिक करना है, ये देखिए, ठीक है। तो इसके ऊपर हम क्लिक कर रहे हैं तो आपका जो भी गोल है उसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ पर NTA UGC-NET पहले से सिलेक्टेड है। उसके लिए उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो हमने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, तो यहाँ पर रिन्यू सब्सक्रिप्शन का बटन आ रहा है, तो रिन्यू सब्सक्रिप्शन पे जाएंगे आप, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास डिटेल देखिए सारी आ गई है, six month course, twelve months course और twenty, twenty four months course. तो आपने जो भी कोर्स लेना है, देखो यहाँ पर मान लीजिए हमने ट्वेल्व मंथ्स कोर्स लेना है, तो yes have a Refferal code के अंदर हम यहाँ पर कोड भर देंगे S H A F A L I shefali N T A, ठीक है। इससे क्या है, आपको देखो सारे कोर्सेज के अंदर टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल गया है। देखो सब, सब आप देख पा रहे हो, तीनों कोर्सेज के अंदर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल गया है। अब क्या है, आपको ट्वेल्व मंथ्स का कोर्स लेना, तो अब आप उसे सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। तो आप, अब आपको डायरेक्टली यहाँ पर ten thousand three hundred and ninety five rupees pay करने हैं पूरे एक साल के कोचिंग के लिए, कोर्स के लिए, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपके पास कोई क्रेडिट्स हैं तो उसे भी आप रिडीम कर सकते हो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको फिर आपको डिटेल भरनी है, आपको यहाँ पर डेबिट डेबिट क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करनी है, उसके अकॉर्डिंग जिस भी तरीके से आप वैलेट से पेमेंट करनी है, आप जिस भी तरीके से यहाँ पर आप इसे पेमेंट कर सकते हो।
ओके, होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि उनको भी कुछ बेनिफिट जो है वो इससे हो सके। उसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Okay students, bye bye, take care, have a nice day.